नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हल्दी के डब्बे में आज ही चुपके से डाल दें यह एक चीज, महालक्ष्मी दोनों हाथों से बरसाएंगी धन संपत्ति व खुशियां और कुबेर का खजाना। दोस्तों, आपके किचन में हल्दी तो होगी ही, और ज्योतिष शास्त्र में हल्दी का होना सबसे ज़्यादा शुभता पैदा करने वाली वस्तु मानी गई है। वैसे भी हल्दी हर एक, चाहे आप बच्चे का बर्थडे मनाते हो या फिर हल्दी का टीका करते हो, विवाह होता है और हल्दी को शुभ के तौर पर देखा जाता है, शगुन के तौर पर देखा जाता है। हल्दी आपके जीवन के हर क्षेत्र में फ़ायदा देती है, चाहे वो आपके खाने पीने की चीज़ हो, आपकी बीमारी हो, आपका करियर हो, हल्दी का प्रयोग आप करते ही हैं। हल्दी के टोटके आपके जीवन में तरक्की के नए रास्ते भी खोलते हैं और इन टोटके को करने से जीवन की समस्त समस्याओं का समापन हो जाता है, बिगड़े हुए काम बनने लग जाते हैं। आज हम आपसे बात करेंगे आपके किचन में जो हल्दी है उस डब्बे में आखिर क्या रखें कि आपका जीना सरल हो जाए, जीवन की परेशानियां कम हो जाए। देखिए, हर किसी के किचन में हल्दी होती है और आज जरूर हल्दी के पाउडर को डब्बे में स्टोर करके आप रखते ही होंगे, चाहे वो कांच के हो या फिर प्लास्टिक के हो, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसमें रख सकते हैं। हल्दी जो होती है आपके कुंडली के बृहस्पति ग्रह से मतलब रखती है और बृहस्पति ग्रह सुख, संतान, वैवाहिक सुख, ज्ञान, विदेश यात्रा, विदेश यानी सभी चीज़ों के कारक माने जाते हैं। गुरुवार के दिन अगर आपको हल्दी बृहस्पति ग्रह को अगर आप समर्पित करें भगवान विष्णु जी को, तो आपके कुंडली में बृहस्पति ग्रह मजबूत होते हैं और आप के जीवन में यानी संतान की समस्याओं को दूर करते हैं, धन के समस्याओं को दूर करते हैं। तो आप पूजा के स्थान पर यानी कि हल्दी का प्रयोग जरूर किया करें। हल्दी जरूर आप पूजा स्थान पर रखा करें, हल्दी की गांठ आप रखा करें और हल्दी की गांठ आप गुरुवार के दिन अपने कंठ पर धारण करें पीले धागे पे, तो गुरु ग्रह कमजोर होकर भी मजबूत होकर आपको शुभ फल देते हैं, यानी कि विशेष लाभ होता है। अगर आपके जीवन में सरलता से आपको उपलब्धि ना मिल पा रही हो या फिर आप चाहते हैं कि जैसे कि वैवाहिक जीवन में समस्याएं आ रही है, वैवाहिक जीवन में लगता है जैसे सब कुछ खत्म हो गया हो, तो क्या करेंगे, एक चुटकी जल डालकर पानी जो नहाते हैं उसी नहाने के पानी में एक चुटकी डालकर अगर आप नहाएं तो ये काफ़ी शुभ माना जाता है, लाभकारी होता है। वैसे तो लोग हल्दी का पेड़ भी लगाते हैं। हल्दी का पेड़ कंद फल वाले में ये गिनती यानी आती है, फल इसको कहते हैं कंद फल। अब आपके घर में कभी नहीं लगाया तो कोई बात नहीं, मत लगाइए, वैसे आप घर में लगा सकते हैं। कच्ची हल्दी के बहुत फायदे होते हैं। अगर हल्दी का तिलक लगाया जाए नियमित रूप से घर से बाहर निकलते समय तो मान सम्मान बढ़ता है, धन बढ़ता है। हल्दी का तिलक यानी कि पहले आपको नहा धोकर थोड़ा सा हल्दी भगवान हरि के, भगवान विष्णु जी के चरणों के पास लगा दें, रख दें।
उसी को आप अपने माथे पर, कंठ पर, कलाई पर तिलक लगाएँ तो आपकी विजय चारों दिशाओं में होने लगती है। तो आज हम बात कर रहे हैं आपके किचन में हल्दी के डब्बे में क्या डाल दें। देखिए, वास्तु की दृष्टि से हल्दी बहुत महत्वपूर्ण है। अगर घर की नकारात्मक ऊर्जाओं से आप बचना चाहते हैं, तब घर के बाउंड्री वाल पर अगर हल्दी की रेखा बना दिया जाए तो घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश ही नहीं कर पाती। हर कोई स्वस्थ रहता है। अब मान लेते हैं आप फ्लैट में रहते हैं, आप बाउंड्री वाल में रहते हैं, हल्दी से रेखा नहीं खींच सकते, तब क्या करेंगे? तब अपने मुख्य दरवाजे पर, घर के मुख्य दरवाजे पर यहाँ पर हल्दी से स्वास्तिक बना दीजिएगा और बाहर की तरफ से आप इससे अपने घर के न, बना दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। घर की नकारात्मक शक्तियां प्रवेश नहीं करती इससे। और अगर आपके घर में बाउंड्री वाल नहीं है तो आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर भी आप बना दें या फिर आप उसकी रेखा खींच दें हल्दी की, तो विशेष लाभ होता है। अगर विवाह होने में बहुत परेशानी आ रही है या वैवाहिक जीवन में लग रहा है जैसे अब सब कुछ खत्म होने वाला है, तब नियमित रूप से भगवान सूर्य को एक लोटा जल में एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित करें। अगर आप चाहते हैं कि मां लक्ष्मी की कृपा बरसे, तब रविवार के दिन छोड़कर बाकी दिन आप ये सूर्य भगवान को जल अर्पित कर सकते हैं। तुलसी के पेड़ में आप रविवार के दिन ना डालें हल्दी से मिला हुआ जल, बाकी दिन डाल सकते हैं। सूर्य भगवान की कृपा प्राप्त होगी अगर आप यानी कि सूर्य भगवान को एक चुटकी हल्दी डालकर अगर आप जल अर्पित करेंगे तो गुरु भी मजबूत होगा, वैवाहिक जीवन भी सुखमय रहेगा। कई बार क्या होता है, जैसे आपको लगता है माँ लक्ष्मी जी आपसे रूठ गई हैं, बहुत सरलता से आपके ऊपर प्रसन्न नहीं हो पा रही हैं, लेकिन माँ लक्ष्मी जी लगता है जैसे कि अब आपको यानी आप उन्हें मना भी नहीं पा रहे हैं, तब क्या करेंगे? तब ऐसे में आप एक प्रयोग करें, लगातार कुछ दिनों तक करें, आपको लाभ होगा। अगर आपके आसपास आम का पत्ता है तो एक आम का पत्ता ले आइए। अब एक बर्तन में पानी ले लीजिए, उसमें एक चुटकी हल्दी डाल दें और इस आम के पत्ते के सहारे आप पूरे घर में थोड़ा-थोड़ा छिड़काव कर दें। आ, बचा हुआ पानी आप पौधे में डाल दें। अगर आम का पत्ता ना मिले तो किसी पुष्प के सहारे भी ऐसा कर सकते हैं। हल्का हल्का सा छिड़काव करिएगा। हल्दी हल्दी की सुगंध एक तो नकारात्मक ऊर्जा को भगा देती है और दूसरा घर में खुशियां आती हैं, धन बढ़ता है। तो ये छोटा सा प्रयोग है, लेकिन इसके फायदे आपको बहुत जल्दी मिलेंगे। तो हल्दी में ऐसा क्या माना जाता है? देवी गुण होता है। देवी गुण यानी कि बिल्कुल एक भगवान का आशीर्वाद लिया हुआ। आपने देखा होगा कि विवाह के समय वर वधु हल्दी अर्पित की जाती है वर वधु को, ताकि तमाम परेशानियों से यानी कि बाधाओं से बचाया जा सके। तो हल्दी आपके जीवन में आपके सफलता को दिलाने वाली सबसे मुख्य वस्तु है। और आपकी बीमारियों से, जैसे कि पेट समस्याएं समाप्त हो जाए तो गुरु गड़बड़ होता है तो पेट की समस्याएं बढ़ती है, तब आप नियमित रूप से यानी कि पास के किसी मंदिर में आप हल्दी का दान कर दें तो लाभ होता है। अब हम बात करेंगे आपके किचन की। देखिए, जो हमने टॉपिक रखा है कि आपके किचन में जो हल्दी का डब्बा है उसमें क्या डाल दें।
ताकि सुख समृद्धि बढ़े, माँ लक्ष्मी कृपा बरसे। देखिए, हल्दी के डब्बे में आपको एक तो सबसे पहले अगर आप अपने घर से नकारात्मक ऊर्जा को दूर करना चाहते हैं, अगर आपको लगता है घर में किसी ने कुछ करा दिया है, टोने टोटके, नजर दोष या किसी ने ग्रह तंत्र मंत्र बाधाएँ हैं, तो आपको हल्दी के डब्बे में छह साबुत लाल मिर्च रख दीजिएगा। याद रखिएगा, पाँच या छह साबुत लाल मिर्च। ऐसा करने से आपके घर में अगर किसी ने कुछ कराया है तो वह टोटका किसी भी तरह का तो वो यानी कि आएगा ही नहीं, और अगर आ गया तो वापस चला जाएगा उसी के पास। अगर आप चाहते धन संबंधी समस्याएँ दूर, धन का अंबार लगे, मां लक्ष्मी कृपा से आपको कुबेर का खजाना मिल जाए, तो आपको हल्दी के डब्बे में लक्ष्मी जी का अगर चांदी का सिक्का बना हुआ है या फिर आप एक रुपए का सिक्का ही आप हल्दी के डब्बे में डाल दीजिए, एक रुपए का सिक्का भी चलेगा, डाल दीजिए तो विशेष लाभ होता है। मां लक्ष्मी कृपा बरसती है। हल्दी के डब्बे में आप थोड़ी सी धनिया यानी एक ग्यारह धनिया, साबुत धनिया, ध्यान रखिएगा, एक ग्यारह दाने के साबुत धनिया भी डाल दें तो माँ लक्ष्मी कृपा बरसती है। या फिर आप चाहें तो लौंग इलायची, लौंग इलायची माँ लक्ष्मी जी को बहुत प्रिय होता है, तो लौंग इलायची भी आप यानी कि जरूर हल्दी के डब्बे में रख रख दें, डाल दें तो आपको चारों दिशाओं से धन की प्राप्ति होगी। कुबेर का खजाना तक मिलने के योग बन जाते हैं। माँ लक्ष्मी कृपा बरसती है, धन धान की कमी कभी रह ही नहीं पाती है। तो आप ये जरूर प्रयोग करें, विशेष लाभ होगा, अनेक प्रकार के सुख सुविधाओं में लाभ होगा और ये अगर आप करते हैं तो विशेष लाभ होगा। हल्दी के डब्बे में ये छोटे छोटे प्रयोग करने से आपको बहुत लाभ होगा। और अगर आपके जीवन में और भी ज़्यादा पैसों की ज़रूरत है, या चाहते हैं कि आप चारों दिशाओं से पैसा ही है, माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा दृष्टि बरसे, तो हल्दी के डब्बे में आप थोड़ी सी मिश्री के दाने डाल दें। मिश्री के दाने ध्यान रखिएगा, मिश्री के दाने डाल देने से आपके घर में धन संबंधी समस्याएं दूर हो जाएंगी। हल्दी के डब्बे में आप यानी कि विशेष रूप से हल्दी की गांठ जो होती है ना, हल्दी की गांठ, उसको भी आप यानी कि रख दें तो विशेष लाभ होता है। तो इनमें से कोई भी चीज़ आप रख दें तो माता लक्ष्मी कृपा आपके घर में जरूर बरसेगी। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखिएगा यानी कि जय माँ लक्ष्मी, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और वीडियो को लाइक भी करिएगा और साथ ही आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।